Hello everyone, welcome to Kitchen Tips.
आज हम लोग बनाने वाले हैं विंटर स्पेशल आंवला कैंडी।
आंवला खाने के लिए हेल्दी होता है। हम लोग कच्चा उससे बहुत ज़्यादा खा नहीं सकते, इसलिए हम लोग उसके अलग अलग चीज़ें बनाते हैं। चलो तो आंवला कैंडी बनाना शुरू करते हैं। आंवला कैंडी बनाने के लिए मैंने एक किलो आंवला लिए है और शक्कर ली है। सबसे पहले हम लोग गैस पे एक गंजी रखेंगे। में हम लोग थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। उसके बाद मैं उसके ऊपर छन्नी रख रही हूँ। इस पर हम लोग आंवला रख देंगे। को अभी हम लोग स्टीम देने वाले हैं। आप चाहे तो इसे स्टीमर में भी स्टीम दे सकते हैं। इसे स्टीम के लिए कम से कम पंद्रह मिनट लगेंगे। जब आंवले पे इस तरह क्रैक दिखे तब समझ लीजिए कि आपका आंवला पक चुका है। चलो अब इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। इसे थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। उसके बाद हम लोग इसे इस तरह तोड़ लेते हैं। अगर आपके आंवले पे इस तरह क्रैक नहीं दिख रहे तो आप चाकू से या फिर कांटे की चम्मच की मदद से चेक भी कर सकते हैं। आंवले के हम लोग सारे सीड्स निकाल लेते हैं। इस तरह आंवले के पीसेस को हम लोग अलग-अलग कर लेते हैं। आंवले में से सीड्स निकालने के बाद हम लोग उसमें शक्कर ऐड करेंगे। इसमें मैं एक बाउल शक्कर ऐड कर रही हूँ। अगर वेट में बताया जाए तो एक पाव से थोड़ी सी ज़्यादा है। हम लोग इसे इस तरह मिक्स कर लेते हैं। हम चाहे तो इसे चम्मच से भी मिक्स कर सकते हैं, लेकिन उससे चांसेस है कि आंवले के पीसेस टूट जाएंगे। ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। हम लोग इसे ढक कर रख देते हैं। इसे हम लोग मैक्सिमम चार दिन तक ढक के रख सकते हैं। मैं इसे सिर्फ दो दिन के लिए ढक के रख रही हूँ। एक दिन के बाद देखिए इसे किस तरह पानी छूट गया है। अगर आप इसे चार दिन के लिए रख रहे हैं तो मेक श्योर कि आप उसे सुबह शाम चम्मच की हेल्प से मिक्स करते रहे। इसे मिक्स करना ज़रूरी है, नहीं तो उसे फंगल इन्फेक्शन लग जाएगा। हम लोग पानी में से आंवले एक प्लेट में निकाल लेते हैं। जो बचा हुआ पानी है उसका हम लोग जूस बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं।
चलो आंवले को अभी हम लोग सुखा लेते हैं।
इसे दो दिन तक हम लोग ऐसे ही सूखने देंगे। मैं इसे इस तरह पॉलीथीन क्लॉथ पे सुखा रही हूँ। आप चाहे तो इसे प्लेट में भी सुखा सकते हैं। दो दिन सुखाने के बाद आंवले को मैंने प्लेट में निकाल लिया है।
इसमें अभी हम लोग पीसी हुई चीनी ऐड करेंगे। मैंने इसमें एक छोटी बाउल पीसी हुई चीनी ऐड की है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसमें हम लोग चाहे तो रॉक सॉल्ट भी ऐड कर सकते हैं, इससे भी टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। इसे हम लोग अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और, और एक दिन धूप में सुखा लेते हैं।
अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए।
एक दिन धूप में सुखाने के बाद देखिए इसका किस तरह कलर चेंज हो चुका है।
ये आंवला कैंडी रोज़ सवेरे खाने से आपकी एसिडिटी हाई नहीं होगी। आंवला कैंडी को हम लोग सात से आठ महीने तक प्रिजर्व करके रख सकते हैं। लिए अब मैं एक आंवला कैंडी आपको तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए कितने अच्छे से हमारी आंवला कैंडी बन चुकी है ना। अगर आप इसे बहुत ज़्यादा दिन तक धूप में रखेंगे तो ये जल्दी ही कड़क हो जाएगी, इसलिए इसे बहुत ज़्यादा देर तक धूप में नहीं रखना है। आंवला कैंडी खाने के लिए रेडी है। Thank you for watching. Please like, share and subscribe.